Hello students, I welcome all of you in KENE'S EDUCARE. Today we are learning about algebraic expressions and operations on them. ये आपका चैप्टर है सेवेंथ मैथमेटिक्स का and students today is our lecture number one. Okay, आज फर्स्ट लेक्चर है तो सबसे पहले हम जान लेंगे इस पूरे चैप्टर में हमें कौन कौन सी बातें लर्न करनी है। सबसे पहले हम देखेंगे Algebraic expession होता क्या है, इसका मीनिंग क्या है। देन आफ्टर दैट हमें देखना है Algebraic expession के types and operation on them में Algebraic expession के यहाँ पर एडिशन, सब्ट्रैक्शन एंड मल्टीप्लिकेशन के एग्जाम्पल्स हमें देखने हैं। And after that in last we learn equation in one variable होता क्या है। तो स्टूडेंट्स देखिए, ऑलरेडी आपने एक्सप्रेशन का मीनिंग तो आपको ऑलरेडी पता है, आपने ऑलरेडी प्रीवियस स्टैंडर्ड में देखा था। मैथमेटिकल ऑपरेशन हम किसे कहेंगे, जैसे कि 7 divided by 2 multiply by 3 plus 1, ये क्या हो जाएगा, ये मैथमेटिकल एक्सप्रेशन हो जाएगा, जहां पर भी न्यूमेरिकल एंड साइंस यहाँ पर होते हैं, ऑपरेशंस होते हैं, ये कंबाइन यहाँ पर जो ये टर्म यहाँ पर बन रही है इसे हम क्या कहेंगे, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन। तो यहाँ पर ही Algebraic expession किसे कहेंगे, Algebraic expession का मीनिंग क्या है, ये हमें आज लर्न करना है। एंड ऑलरेडी आपको पता है ऑपरेशन में ओनली 4 ऑपरेशन है, multiplication, division, addition and subtraction. यही तो ऑपरेशन हमें देखना है इसके बारे में, Algebraic expession के बारे में। तो एक्सप्रेशन का मीनिंग आपको पता चला, एक्सप्रेशन क्या होता है, जहां पर भी ऑपरेशन प्लस यहाँ पर न्यूमेरिकल वैल्यू होती है तो उसे हम क्या कहते हैं, एक्सप्रेशन कहते हैं। यहाँ पर मैथमेटिकल, जब यहाँ पर मैथमेटिकल ऑपरेशन करेंगे नंबर के साथ तो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन हो जाएगा। जब यहाँ पर Algebraic है मतलब अलजेब्रा के साथ यहाँ पर एक्सप्रेशन किया जाता है तो उसे Algebraic expession कहा जाता है। तो Algebraic मतलब है क्या, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज इस न्यू लेक्चर को। तो Algebraic expression, look at the arrangement of sticks. यहाँ पर एक स्टिक्स है, उसकी अरेंजमेंट यहाँ पर दी है given below and observe the pattern. हमें क्या करना है, ये पैटर्न जो आपको दिखाई दे रहा है इसे ऑब्जर्व करना है। तो अरेंजमेंट ऑफ स्टिक्स यहाँ पर देखिए 1 2 3 एंड 4, कितने स्क्वायर्स यहाँ पर बन रहे हैं, यहाँ पर there are the total one squares, one square, so we write down the 1 and number of sticks यहाँ पर कितनी है, there are the 4। If I increase the number of square, तो यहाँ पर देखिए 1 2 3 4 5 6 7, तो मुझे यहाँ पर नंबर ऑफ स्टिक्स लगती है 7, अगर यहाँ पर 2 स्क्वायर बनते हैं। After that when I increase the number of square, मैंने यहाँ पर 3 कर दिया तो मुझे यहाँ पर देखिए 3 स्क्वायर के लिए 10 यहाँ पर क्या लग रही है, यहाँ पर स्टिक्स लग रही है। अगर मैं 4 कर रहा हूँ तो मुझे 13 लगेगी। ऐसे ही यहाँ पर हम सीक्वेंसली जा सकते हैं। देखिए यहाँ पर 4 मतलब देखिए 3 प्लस 1 क्या हम यहाँ पर लिख सकते हैं, यस लिख सकते हैं। Then after that 3 multiply by 1 plus लिख सकते हैं, क्यों नहीं लिख सकते, 3 मतलब यहाँ पर 3 1 ज़ा 3 हो सकता है, तो 3 1 ज़ा 3 प्लस 1 यहाँ पर हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर एक मैथमेटिकल एक्सप्रेशन यहाँ पर बना दिया।
देन आफ्टर दैट देखिए सेवन का मतलब क्या होगा, सेवन मतलब क्या है, सिक्स प्लस वन होगा, करेक्ट। ये क्या हो रहा है, सेवन का मतलब ये सिक्स प्लस वन हो रहा है, so that's why I can write as three to ज़ा सिक्स, तो three multiply by two plus one हो रहा है, करेक्ट। आफ्टर दैट टेन के लिए देखिए नाइन प्लस वन में लिख सकता हूँ, येस लिख सकते हैं। देन यहाँ पर थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस वन यहाँ पर होगा। उसी तरीके से यहाँ पर देखिए ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन होता है, सो ट्वेल्व के लिए मैं यहाँ पर थ्री फोर ज़ा लिख सकता हूँ। आपको यहाँ पर सिमिलर पैटर्न दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ पर how many squares, one square के लिए यहाँ पर देखिए पैटर्न क्या बन रहा है, three multiply by one plus, अगर मैं ये एक्सप्रेशन सॉल्व करता हूँ तो मुझे यहाँ पर नंबर ऑफ स्टिक्स मिल जाती है। टू स्क्वायर्स के लिए यहाँ पर देखिए थ्री मल्टीप्लाई बाय टू, यहाँ पर टू स्क्वायर डाल दिया तो थ्री टू सिक्स plus one, number of sticks मुझे आसानी से मिल जाएगी। देन यहाँ पर थ्री स्क्वायर्स है, सो थ्री थ्री ज़ा, यहाँ पर मैंने जस्ट क्या किया, थ्री पुट किया तो थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस वन टेन, यहाँ पर नंबर ऑफ स्टिक्स आ गई। उसी तरीके से फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस वन, यहाँ पर थर्टीन स्टिक्स मुझे यहाँ पर मिल गई। ओके, तो हम यहाँ पर आसानी से बता सकते हैं। उसी तरह यहाँ पर देखिए एन नंबर ऑफ स्क्वायर्स है, मैं यहाँ पर how many there are n numbers, जैसे कि यहाँ पर टेन है तो टेन स्क्वायर मैंने बना दिए, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर इस फॉर्मूला में टेन के जगह ये जो वैल्यू है यहाँ पर टेन डाल दूंगा, तो थ्री टेन थ्री ज़ा थर्टी, थर्टी प्लस वन, थर्टी वन स्टिक्स मुझे यहाँ पर लगेगी। उसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर एन नंबर, मतलब ये नंबर कोई भी हो सकता है, तो एन नंबर का मैं यहाँ पर चला जाता हूँ, एन नंबर ऑफ स्क्वायर है, तो मैं यहाँ पर three multiply by n plus one ऐसे लिख सकता हूँ। So I can write as three n plus one. तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, थ्री एन प्लस वन, इसका मतलब on observing the pattern above we notice that number of sticks is equal to क्या हो रहा है, three multiply by number of squares plus one. Here the number of square changes, it could be any of the numbers 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 up to infinite. Okay, यहाँ पर कोई भी नंबर आप ले सकते हो। If we do not know the number of squares, we write a letter in its place. अगर हमें यहाँ पर पता नहीं कि कितने स्क्वायर्स है तो उसके जगह पर हमने क्या किया, यहाँ पर n लिखा। यहाँ पर कितने भी हो सकता है, 40 हो सकता है, 30 हो सकता है, 94 हो सकता है, 92 हो सकता है, 100 हो सकता है, 200 भी हो सकता है, या तो 4000 हो सकता है, तो ये कोई भी नंबर हो जाएगा। तो मुझे यहाँ पर पता नहीं है, so that's why just place the variable one. यहाँ पर मैंने अल्फाबेट यहाँ पर लिखा, तो यहाँ पर अल्फाबेट यहाँ पर हमने पुट किया, सो थ्री एन प्लस वन यहाँ पर मेरा एक्सप्रेशन बन जाएगा, ठीक है। So here the number of squares is shown by the letter n. Okay, तो I can easily find out. अगर यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ स्क्वायर्स यहाँ पर 50 है, तो यहाँ पर नंबर ऑफ स्टिक्स कितने लगेगी, तो थ्री फिफ्टी ज़ा प्लस वन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, वन फिफ्टी प्लस वन मतलब वन फिफ्टी वन स्टिक्स मुझे लगेंगी, ठीक है। आप ट्राई करिए, वन फिफ्टी वन स्टिक्स लीजिए, उसका आप स्क्वायर बना के देखिए। ओके, तो देखिए नेक्स्ट अभी, सो, अगर यहाँ पर मेरे पास थ्री बॉल्स है।
तो मैंने यहाँ पर क्या लिखा, वन टू थ्री, थ्री बॉल से, यस करेक्ट। अभी थ्री ट्राइंगल्स के लिए मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, लिखूंगा यहाँ पर थ्री ट्राइंगल्स। अगर मैंने यहाँ पर ओनली थ्री लिखा, ये स्टेटमेंट मैंने यहाँ पर नहीं लिखा, तो मुझे कैसे पता चला कि ये बॉल से या ट्रायंगल से ये थ्री टीज है? यस। तो अभी देखिए two balls plus three bats, I can write as two balls plus three bats. क्या मैं यहाँ पर फाइव लिखूंगा? यहाँ पर नहीं, जब मैंने यहाँ पर टू प्लस थ्री लिखा तो I can easily write down the five, but there are the two balls and there are the three bats, so I can write as two balls plus three bats. यहाँ पर guavas and mangoes है, so therefore two mangoes है, two three guavas है, so therefore two mangoes three guavas, so I can write as two mangoes plus three guavas. And x x plus y y y y, I can write as two x plus three y. इसके जगह पर मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पर two x plus three y. तो स्टूडेंट जहां पर भी जिस भी एक्सप्रेशन में मैथमेटिकल ऑपरेशन के साथ अगर यहाँ पर अल्फाबेट आते हैं तो उसे ही हम क्या कहते हैं, Algebraic expession ही कहते हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पर एक, अ, रेक्टेंगल है, उसका यहाँ पर पेरीमीटर क्या होगा, यहाँ पर उसकी लेंथ यहाँ पर एल है, ब्रेड्थ यहाँ पर बी है, so two L plus two B, I can write as two in bracket L plus B यहाँ पर लिख सकता हूँ। एल के जगह पर कोई भी वैल्यू पुट करिए, आपको यहाँ पर आसानी से पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल मिल जाएगा। ठीक है, तो मुझे यहाँ पर पता चला three N plus one, three T, two x plus three Y, two in bracket L plus B are algebraic expression. क्यों यहाँ पर Algebraic expession है? यहाँ पर नंबर के साथ कोई अल्फाबेट भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, एक्स दिखाई दे रहा है, वाई दिखाई दे रहा है, ए दिखाई दे रहा है, बी दिखाई दे रहा है। जब भी किसी भी एक्सप्रेशन में नंबर के साथ ऑपरेशन कौन कर रहा है यहाँ पर अल्फाबेट, मतलब यहाँ पर कोई भी अल्फाबेट हो सकता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, Algebraic expession कहते हैं। So N T Y L B X are variables. यहाँ पर क्या है, variables. Why we called them as a variable? Because two L plus B. तो यहाँ पर मुझे बताइए लेंथ और ब्रेड्थ सभी रेक्टेंगल के लिए क्या सेम ही रहती है? नहीं ना, सभी के लिए अलग-अलग होती है। किसी एक रेक्टेंगल के लिए यहाँ पर टू सेंटीमीटर होगी, किसी के लिए फोर सेंटीमीटर होगी, किसी के लिए सेवन, किसी के लिए एट, किसी के लिए ट्वेंटी, किसी के लिए थर्टी। तो यहाँ पर ये क्या हो रही है, वेरिएट हो रही है, मतलब यहाँ पर वेरी हो रही है इसकी value. So we call them as variable. इसकी वैल्यू यहाँ पर वेरी हो सकती है। यहाँ पर मैंने टू डाल सकता हूँ, थ्री डाल सकता हूँ, फोर डाल सकता हूँ, फाइव डाल सकता हूँ। So we call them as variables. Okay, तो जो भी यहाँ पर मैंने अल्फाबेट यूज किया है, आप यहाँ पर एल के जगह पर ए पुट कर सकते हो, बी पुट कर सकते हो, कोई भी ए टू जेड से जो भी अल्फाबेट है आप यहाँ पर यूज कर सकते हो। जब भी किसी भी मैथमेटिकल ऑपरेशन में हम यहाँ पर अल्फाबेट यूज करेंगे, उस जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है उसे अलग नेम हो जाता है, उसका नेम हो जाता है Algebraic expessions. आई बात समझ में? तो देखिए अभी In the expression three x, three is the coefficient of the variable x. यहाँ पर मैंने थ्री एक्स लिखा तो x यहाँ पर क्या है, वेरिएबल है, बट ये थ्री क्या है, so three it's a coefficient of x। जैसे कि अभी देखिए एक एग्जांपल मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, मेरे पास एक बैग है, यहाँ पर थ्री के मल्टीपल्स ऑफ मैंने बॉल्स लिखे हैं। थ्री के मल्टीपल्स तो मैं यहाँ पर, अ, थ्री के मल्टीपल्स मतलब नाइन हो सकता है, ट्वेल्व भी हो सकता है, देन उसके बाद एटीन भी हो सकता है, देन उसके बाद थर्टी, थर्टी थ्री भी हो सकता है। सो, यहाँ पर मुझे आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, ठीक है, मुझे यहाँ पर लिखना है मैथमेटिकल ऑपरेशन के साथ मुझे एक्सप्रेशन यहाँ पर लिखना है, तो मैं क्या करूँगा, सो लेट यहाँ पर थ्री के मल्टीपल है ना, तो वो जो नंबर यहाँ पर है थ्री का मल्टीपल मतलब कोई भी नंबर हो सकता है, यहाँ पर ये फोर हो सकता है, फाइव हो सकता है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन यहाँ पर टोटल नंबर हो सकते हैं। मुझे टोटल नंबर तो पता नहीं है, so I just use the variable, मैं यहाँ पर एक्स यूज करूंगा। So I can just put the value, जो भी यहाँ पर मल्टीपल वैल्यू वैल्यू है, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जो भी इसका मल्टीपल है मतलब थ्री, अ, फोर ज़ा या तो थ्री सिक्स ज़ा या तो थ्री सेवन ज़ा, जो भी नंबर यहाँ पर है उसे मैंने एक्स एज्यूम किया। So therefore I can get the expression three x. मुझे यहाँ पर क्या मिल रहा है, थ्री एक्स मुझे मिल रहा है। इसके जगह पर कोई भी वैल्यू डाल सकता हूँ। अगर यहाँ पर मैंने मान लिया कि यहाँ पर फिफ्टीन है, इसका मतलब x की जगह पर क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, मतलब यहाँ पर थ्री के यहाँ पर देखिए थ्री फाइव ज़ा जितने यहाँ पर वैल्यू आती है उतने यहाँ पर मेरे बैग्स में बॉल्स है। आई बात समझ में एक्सप्रेशन क्या होता है, तो जो भी वेरिएबल है उसके साथ जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू आती है, स्टूडेंट ध्यान में रखिए, वेरिएबल के साथ जो भी न्यूमेरिकल वैल्यू आती है उसे हम कहते हैं coefficient. In the expression minus fifteen t, यहाँ पर माइनस फिफ्टीन यहाँ पर कोएफिशिएंट हो जाएगा वेरिएबल ऑफ टी का। जो भी यहाँ पर नंबर है उसके अगर यहाँ पर साइन है निगेटिव या तो पॉजिटिव का, उसका साइन भी आपको लेना है। So that's why minus fifteen t का यहाँ पर minus fifteen is the coefficient of the variable t. An expression in which multiplication is the only operation is called a term. देखिए जो भी एक्सप्रेशन है in which multiplication is the only operation, there is only one single operation which is the multiplication, we call them as a term. जैसे कि यहाँ पर देखिए थ्री मल्टीप्लाई बाय एक्स है, यहाँ पर ओनली कौन सा ऑपरेशन है, मल्टीप्लिकेशन का ऑप्शन है। So therefore three x it's a term, one single term. Okay, An algebraic expression may have one term or maybe sum of several terms. Okay, तो यहाँ पर टर्म्स देखिए इलेवन एम एन है, तो इसका कोएफिशिएंट हो जाएगा इलेवन, वेरिएबल यहाँ पर एम और एन हो जाएंगे। Then minus nine x square y cube, minus nine it's a coefficient, x and y are the variables. Then after that five upon six p, five upon six यहाँ पर क्या हो जाएगा, मेरा कोएफिशिएंट हो जाएगा एंड पी मेरा यहाँ पर वेरिएबल हो जाएगा। ए यहाँ पर देखिए, ए का मतलब यहाँ पर जो मेरा वेरिएबल है वो मेरा ए है। और यहाँ पर कोएफिशिएंट कौन सा हो जाएगा, जहाँ पर भी कोई नहीं, मतलब यहाँ पर वन होगा, वन मल्टीप्लाई बाई एट, इसका आंसर ए ही होता है। So therefore one it's a coefficient. So example देखिए, in the algebraic expression 4x square minus 2y plus 5 upon 6 xz, 4x square is the first term and 4 is the coefficient of e, यहाँ पर उसका कोएफिशिएंट हो जाएगा 4। उसी तरीके से माइनस टू वाई में y यहाँ पर हो जाएगा मेरा वेरिएबल, माइनस टू यहाँ पर हो जाएगा कोएफिशिएंट, एंड उसी तरीके से five upon six x Z में एक्स जेड मेरे हो जाएंगे variables and five upon six मेरा हो जाएगा यहाँ पर coefficient of x Z. Okay, example समझ में आ गया? यस। तो, तो यहाँ पर ये ध्यान में रखिए, the algebraic expression 15 minus 6 has two terms. क्यों यहाँ पर टू टर्म्स आ रहे हैं आपको 15 माइनस 6 में? बिकॉज हमने टर्म क्या यहाँ पर, टर्म की जो डेफिनेशन थी क्या यहाँ पर रीड की थी, the an expression in which multiplication is the only operation. यहाँ पर 15 माइनस एक्स, यहाँ पर देखिए कौन से ऑपरेशन हो रहा है, यहाँ पर माइनस का हो रहा है, मल्टीप्लिकेशन का नहीं है। So that's why there are the two terms. तो 15 एक अलग टर्म हो जाएगी, x मेरी अलग टर्म हो जाएगी। ओके, द फर्स्ट टर्म यहाँ पर 15 है and second term is minus x. Okay, यहाँ पर निगेटिव साइन भी आपको लेना है। The coefficient of variable of x क्या हो जाएगा, यहाँ पर माइनस एक्स मतलब can I write minus one multiply by x लिख सकता हूँ, यस लिख सकता हूँ, इसका आंसर अगेन माइनस एक्स ही आ जाएगा। So that's why minus one it's the coefficient of x यहाँ पर बनेगा। Terms which have the same variables with the same powers are called like terms. देखिए जो भी टर्म है जिसमें सेम वेरिएबल हो plus same power, same power मतलब यस हमने ऑलरेडी इंडाइसेस में लर्न किया था, पावर मतलब जहां पर जो भी बेस है उसके ऊपर उसके माथे पे जो भी वैल्यू लिखी होती है उसे हम पावर कहते हैं। जैसे कि two raise to four, four यहाँ पर क्या हो जाएगी, उसकी पावर हो जाएगी। तो उसी तरीके से अगर यहाँ पर टर्म्स है जैसे कि फिफ्टीन एक्स है एंड प्लस यहाँ पर सेवन एक्स है, तो वेरिएबल यहाँ पर सेम दिखाई दे रहा है। ये क्या होगी, मेरी फर्स्ट टर्म हो जाएगी, ये मेरी सेकेंड टर्म हो जाएगी, बिकॉज यहाँ पर ऑपरेशन कौन सा है, यहाँ पर एडिशन हो रहा है। सो दैट्स वाई हम कह सकते हैं कि यहाँ पर स्टूडेंट्स देखिए there are the two terms, correct. यहाँ पर टू टर्म्स मुझे दिखाई दे रही है, तो फर्स्ट टर्म में वेरिएबल एक्स है, सेकंड टर्म में भी यहाँ पर एक्स है, तो फर्स्ट टिक मार्क कर दीजिए। तो फर्स्ट कंडीशन क्या थी, सेम वेरिएबल लिख लीजिए आप, same variable. Okay, first term मेरी क्या है यहाँ पर, वेरिएबल सेम होनी चाहिए। सेकेंड टर्म क्या है मेरी यहाँ पर, सेम पावर, उसकी जो पावर है वेरिएबल की यहाँ पर सेम होनी चाहिए। देखिए x की पावर यहाँ पर क्या हो जाएगी, इसके इंडेक्स में कोई नहीं लिखा है मतलब यहाँ पर वन होगा, तो यहाँ पर भी वन ही है, कोई नहीं मतलब। सो देयरफॉर यहाँ पर पावर वन है, यहाँ पर भी पावर वन है, इसका मतलब सेम पावर ये दोनों भी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। इसका मतलब 15x and 7x are the like terms, उसे हम यहाँ पर लाइक टर्म्स कहेंगे। ओके, तो like terms and unlike terms में डिफरेंस देखिए, जब भी यहाँ पर वेरिएबल सेम हो, देन आफ्टर दैट वेरिएबल की पावर सेम हो तो उसे हम कहते हैं लाइक टर्म। जैसे कि two x, five x, minus two upon three x, ये सभी क्या हो जाएंगे यहाँ पर लाइक टर्म्स हो जाएंगे। वाई, बिकॉज उनका जो वेरिएबल है सभी के जगह पर एक्स है और एक्स की पावर यहाँ पर वन है। कोएफिशिएंट कोई भी हो सकता है, कोएफिशिएंट यहाँ पर negative, positive, integer, rational number कोई भी हो सकता है, ठीक है। हमारी यहाँ पर कंडीशन क्या है लाइक टर्म्स के लिए, फर्स्ट कंडीशन वेरिएबल सेम होना चाहिए, सेकंड कंडीशन वेरिएबल की पावर यहाँ पर सेम होनी चाहिए। अभी सेकंड वन देखिए, x square y, y x square, तो x square y, y x square, यहाँ पर एक्स दिख रहा है, यहाँ पर भी एक्स है, यहाँ पर वाई है, यहाँ पर वाई है, इसका मतलब फर्स्ट कंडीशन तो सेटिस्फाई हो गई, यहाँ पर वेरिएबल जो है वहां पर भी उतने ही वेरिएबल है। अगेन इनकी पावर देखिए, अभी y की पावर क्या है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर भी वन है, तो ये कंडीशन हो गई। देन x की पावर क्या है, टू है, यहाँ पर भी x की पावर टू है, इसका मतलब सेकंड कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गई, तो ये दोनों भी यहाँ पर लाइक टर्म हो जाएंगे। देन अनलाइक टर्म किसे कहेंगे, जब भी यहाँ पर वेरिएबल सेम नहीं होते, उनकी पावर यहाँ पर सेम नहीं होती, जैसे कि एक्स वाई है, यहाँ पर वाई स्क्वायर है, वाई तो है बट यहाँ पर उसकी पावर वन है, यहाँ पर टू है, एंड यहाँ पर x is missing, so that's why there are not a like term, ये लाइक टर्म नहीं हो सकते। Minus two x y, nine y square, यहाँ पर वाई है, यहाँ पर वाई स्क्वायर है, तो यहाँ पर पावर वन है, तो ये भी यहाँ पर लाइक टर्म नहीं होंगे। Second one, eight m n, eight m square n square, eight m cube n यहाँ पर है। देखिए eight m n, eight m square n square, तो यहाँ पर एम एन तो है, यहाँ पर भी एम एन दिख रहा है, यहाँ पर भी एम एन दिख रहा है, बट एम की पावर यहाँ पर वन है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर थ्री है, so that's why first condition तो सेटिस्फाई हो रही है बट सेकंड कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है। सेकंड कंडीशन क्या कहती है, यहाँ पर उनकी पावर भी सेम होनी चाहिए, इंडेक्स में जो भी वैल्यू है वेरिएबल की वो भी यहाँ पर सेम होनी चाहिए, तभी हम उसे क्या कहेंगे, लाइक टर्म्स कहेंगे। ओके, तो on the basis of that देखिए यहाँ पर टाइप्स ऑफ Algebraic expession क्या बनते हैं, तो expressions are name after the number of terms they have, उनके पास कितने टर्म्स है, तो on the basis of that we call them as a, uh, some जो टाइप है Algebraic expession के। तो expression with one term we called as a monomial. जिस भी एक्सप्रेशन में ओनली सिंगल टर्म है तभी हम उसे क्या कहेंगे, मोनोमियल कहेंगे। दोज विथ टू टर्म, जिसके साथ यहाँ पर टू टर्म्स हो जाएंगे उसे हम बाइनोमियल कहेंगे। जिसके साथ यहाँ पर थ्री टर्म्स होंगे तो उसे हम कहेंगे trinomial. And if they have more than three terms they are called polynomials. Okay, three terms या तो थ्री से ज्यादा, यहाँ पर उसे हम क्या कहते हैं, पॉलिनोमियल्स कहते हैं। ओके, थ्री से सॉरी थ्री टर्म्स को यहाँ पर ट्राइनोमियल कहेंगे एंड थ्री से ज़्यादा मतलब यहाँ पर फोर फाइव सिक्स ओके थ्री से ज़्यादा कहा है ना उन्होंने, थ्री से ज़्यादा मतलब वैल्यू कौन सी हो सकती है, फोर से फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन ऐसे कोई भी वैल्यू हो सकती है। तो जो भी टर्म में यहाँ पर थ्री से ज़्यादा टर्म्स होते हैं तो उसे हम क्या कहेंगे, पॉलिनोमियल्स कहेंगे। एग्जाम्पल्स देखिए मोनोमियल्स के, तो यहाँ पर एक सिंगल टर्म है, so we call them as a monomial. Five upon six m it's a monomial, minus seven is also monomial, monomial why, because it's a one term, ये एक अलग टर्म है। Minus seven is also single term. यहाँ पर वेरिएबल नहीं है मतलब ये मोनोमियल नहीं, कैसे ऐसा नहीं कि ये मोनोमियल नहीं है या Algebraic expession नहीं है। यस, हम यहाँ पर इसे भी Algebraic expession कह सकते हैं। कैसे कह सकते हैं, देखिए माइनस सेवन है, मल्टीप्लाई बाय क्या मैं पर वन लिख सकता हूँ, यस लिख सकता हूँ। ऑलरेडी आपको पता है a to the power zero is equal to क्या होता है, वन होता है। तो क्या मैं यहाँ पर x to the power zero is equal to ऐसे लिख सकता हूँ, वन, यस लिख सकता हूँ। So therefore minus seven multiply by x to the power zero भी मैं लिख सकता हूँ। जहां पर भी जो यहाँ पर नंबर है जिसके साथ अगर वेरिएबल उसकी इंडेक्स पावर अगर जीरो होती है तो उसे यहाँ पर हम वन लिखते हैं, तो यहाँ पर माइनस सेवन ही होगा। इसका मतलब यहाँ पर कोई भी वैल्यू नहीं हम पुट कर रही है, तो यहाँ पर इसकी जो टर्म है इसकी वैल्यू यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट है, ये चेंज नहीं होगी, माइनस सेवन चेंज नहीं होगा। अगर मैं यहाँ पर माइनस सेवन एक्स लिखता हूँ तो एक्स के जगह पर कोई भी वैल्यू आती है, टू आ सकता है, तो यहाँ पर इसका वैल्यू क्या बनता है, माइनस फोर्टीन बनता है। एक्स के जगह पर मैंने थ्री डाल दिया तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी वन बनेगा। तो उसी तरीके से यहाँ पर माइनस सेवन यहाँ पर कोई भी वेरिएबल नहीं है, इसकी वैल्यू यहाँ पर सेम है, कांस्टेंट है, so we call it as constant term. उसे हम क्या कहेंगे, कांस्टेंट टर्म यहाँ पर कहेंगे। ओके, जहाँ पर भी जिस भी एक्सप्रेशन में सिंगल टर्म है we called as a monomial. अगर टू टर्म्स है तो उसे हम बाइनोमियल कहेंगे। तो टू, ये जो टर्म्स है यहाँ पर कैसे आइडेंटिफाई किए जाते हैं, यहाँ पर एक्सप्रेशन में कौन कौन से मल्टीप्लिकेशन के अलावा जो ऑपरेशन होते हैं तो ये उसे क्लासीफाई करता है, डिस्ट्रीब्यूट करता है इस टर्म्स में। So that's why two x यहाँ पर एक सिंगल टर्म है बिकॉज इसके बीच में ओनली मल्टीप्लिकेशन ही है ऑपरेशन। थ्री वाई ये आल्सो एक अनदर टर्म है, तो यहाँ पर दोनों मिलके यहाँ पर एक टर्म बना रहा है, इसे हम क्या कहते हैं, एक्सप्रेशन बन रहा है। तो यहाँ पर टू टर्म्स मतलब ये बनता है binomial. Two L plus two B is also binomial. Three M N minus five M N M square N ये आल्सो बाइनोमियल। अभी ट्राइनोमियल, जहां पर भी थ्री टर्म्स हो, a b c it's a trinomial, x square minus five x plus six it's a trinomial, eight a cube minus five a square b plus c it's a trinomial. Polynomials में देखिए a cube minus three a square b plus three a b minus b cube यहाँ पर है, तो ये भी पॉलिनोमियल हो जाएगा। Why? Because there are the more than three terms, so that's why we call them as polynomial. तो यहाँ पर देखिए another example, four x square, four x raise to four है माइनस सेवन एक्स स्क्वायर है प्लस नाइन है minus five x cube minus sixteen, we call it as polynomial. Five x raise to five minus one upon two x plus eight x cube minus five, this also example of polynomial. Okay, example समझ में आ गए सभी?
तो स्टूडेंट्स आई थिंक ये सभी टाइप्स आपको समझ में आ चुके होंगे। देखिए यहाँ पर टू टर्म्स हो तो यहाँ पर उसे हम क्या कहेंगे, बाइनोमियल कहेंगे। अगर यहाँ पर थ्री है तो ट्राइनोमियल, सिंगल है तो मोनोमियल, एंड अगर यहाँ पर थ्री से ज़्यादा मतलब फोर फाइव सिक्स कोई भी हो सकता है, तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे, उसे पॉलिनोमियल कहेंगे। ओके, समझ में आ गया? यस। तो स्टूडेंट्स आज के इस लेक्चर में हमने कौन कौन सी कंसेप्ट लर्न की, आज हमने देखा what is mean by algebraic expression. Algebraic expression किसे कहा जाता है, जिस भी एक्सप्रेशन में अगर हम यहाँ पर कोई भी अल्फाबेट इंसर्ट करते हैं, पुट करते हैं, तो उसे हम कहते हैं Algebraic expession. ओके, यहाँ पर हमने टर्म्स देखा, टर्म्स का मतलब क्या है, ओके, Algebraic expession कैसे लिखा जाता है। देन आफ्टर दैट हमने उसके टाइप्स देखे, मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल, पॉलिनोमियल। ये सभी कंसेप्ट आपको समझ में आ चुके होंगे। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे एडिशन ऑफ Algebraic expession. तो आज के लिए बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.